नमस्कार दोस्तों, स्वागत है हमारे YouTube चैनल में। आज हम बात करने वाले हैं एक नई भर्ती की, अध्यापक भर्ती परीक्षा संस्कृत विभाग थर्ड ग्रेड की। ठीक है, बहुत दिनों से चर्चा चल रही थी कि अध्यापक भर्ती संस्कृत विभाग की भर्ती होने वाली है, लेकिन कब तक हो सकती है। तो जैसा कि हमें थोड़ा सूचनाओं से मिला है कि जो इन्फॉर्मेशन मिली है उसके आधार पर हम आपको इसके अंदर इंफॉर्मेशन उपलब्ध करवाएँगे, कब तक भर्ती हो सकती है, कितने पद है, ठीक है, इसके बारे में हम इस वीडियो में चर्चा करेंगे। लेकिन आपसे एक छोटी सी रिक्वेस्ट है, अगर आप हमारे यूट्यूब चैनल पर नए हैं तो हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें आगे ऐसे ही न्यूज़ पाने के लिए। ठीक है, तो बात करते हैं हम संस्कृत विभाग में जो तृतीय श्रेणी अध्यापक भर्ती परीक्षा की जो चर्चा चल रही थी। तो देखो, सबसे पहले हम बात करते हैं इसके ये भर्ती कैसे होने वाली थी। देखो, पहले जो ये भर्ती होने वाली थी वो रीट के अंकों के आधार पर होनी थी। किसके आधार पर? रीट के अंकों के आधार पर। लेकिन जैसे हमें सूचना मिल रही है कि अब ये रीट के अंकों के आधार पर न होके इसमें जो भर्ती परीक्षा होगी, क्या होगी, रीट के अंकों के आधार पर नहीं होगी, इसके अंदर क्या होने वाली है, भर्ती परीक्षा। जी हाँ दोस्तों, अगर आप रीट मेंस के एग्जाम दे चुके हैं और आपका रीट मेंस का पेपर कहीं ना कहीं आपका अगर पेपर नहीं बैठ रहा है, बाय लक आपके कम क्वेश्चन बैठ रहे हैं, तो आप उम्मीद ना छोड़े, क्योंकि आपके लिए यह भर्ती आने वाली है जल्दी, बहुत ही जल्दी ये भर्ती होने वाली है। और पहले रीट के अंकों के आधार पर होनी थी तो सबको ये डाउट था कि रीट को रीट के अंकों के आधार पर होगी तो हमारे तो रीट में कम नंबर है, लेकिन नहीं दोस्तों, अब ये भर्ती इसकी एग्जाम होगी, इस भर्ती की जैसा हमें सूचना मिल रही है, बाकी हम कंफर्म नहीं करेगी भर्ती होगी, लेकिन ज्यादातर जो चांस है वो भर्ती परीक्षा होने के हैं, क्योंकि जैसा उपेन्द्र यादव जी ने, भाई साहब ने बताया कि बहुत ही जल्दी एक मीटिंग का होने वाली है जिसमें अनुमोदन होगा, इसकी फाइल भेजी जाएगी और उसका अनुमोदन होने वाला है बहुत ही जल्दी इस संस्कृत विभाग की भर्ती के। अब बात करें हम पद की, तो इसके अंदर लगभग 2000 पद आने की संभावना है। पहले भी कई बार इस चीज के संकेत मिल चुके हैं कि इसके अंदर 2000 पदों पर भर्ती होनी है। अब बात करें हम एल वन में कितने पद होंगे, एल टू में कितने होंगे, तो इसके बारे में अभी तक कोई सही इंफॉर्मेशन नहीं है कि कितने एल वन में होंगे, कितने एल टू में होंगे, लेकिन 2000 पदों पर यह भर्ती होनी है, जल्दी ये भर्ती आने वाली है। और इसकी सबसे अच्छी बात है कि इसमें भर्ती परीक्षा होगी, ये रीट के अंकों के आधार पर नहीं होगी ये भर्ती, इसके अंदर भर्ती परीक्षा होगी। अगर कहीं भी आपको रीट मेंस में निराशा हाथ लगी हो तो आप इस भर्ती की तैयारी जारी रख सकते हैं, आप इसकी तैयारी कर सकते हैं। एक आपके लिए शुभ अवसर है, आपकी उम्मीदों के लिए ये संस्कृत विभाग की ये भर्ती बहुत ही जल्दी आने वाली है। तो आप जयपुर से, जैसे कहीं जयपुर रहते हैं, कहीं तैयारी करते हैं, तो रीट मेंस में निराशा हाथ लगने के बाद कहीं जैसे इंफॉर्मेशन है या फिर जैसे मेरे भी जानकार है तो सब कहे रूम खाली करके घर के लिए चले जाते हैं, लेकिन कहीं ना कहीं निराश होने की जरूरत नहीं है। देखो, उम्मीद सबको रहती है जॉब की, लेकिन आपके लिए उम्मीदों को बरकरार रखने के लिए भर्ती बहुत ही जल्दी आने वाली है, तो इसलिए आप तैयारी जारी रखें और निराश होने की जरूरत नहीं है दोस्तों। जिंदगी में देखो निराशा हाथ लगती है, लेकिन जब आपकी मेहनत उस निराशा के आगे बहुत ज़्यादा हो जाती है तो कहीं ना कहीं भगवान भी आपको, हाँ टाइम ज़रूर लगता है कई बार आपकी सफलता में, लेकिन सफलता से बड़ी असफलता नहीं हो सकती। हमेशा सफलता के आगे सफल, असफलता के आगे सफलता जरूर होती है। इसलिए आप इस भर्ती की तैयारी करें। अगर आपको हमारा वीडियो अच्छा लगे तो वीडियो को लाइक करें और हमारे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें ऐसे ही वीडियो पाने के लिए। ओके, धन्यवाद।